राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपके अपने चैनल ज्ञान विचार में। प्यारे मित्रों, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। प्यारे मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि आपका बहुत सुंदर मकान है और आप चाहते हैं कि आपके मकान को किसी के बुरी नजर ना लगे, तो कुछ उपाय आप यदि कर लेते हैं तो आपको आपके मकान को कभी भी कोई भी बुरी नजर नहीं लगेगी। तो देखिए, हर एक इंसान का जीवन में सपना होता है कि उसका खुद का सुंदर सा घर हो जिसे वह अपने तरीके से सजा सके। वास्तु के अनुसार अपने घर को सुंदर बनाने के साथ साथ उसे दूसरों की बुरी नजर से भी बचाना बहुत जरूरी होता है। कोई भी नहीं चाहता कि उसके घर के साथ किसी भी तरह का कुछ बुरा हो। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कुछ vastu tips, तो जिससे कि आप अपने घर को बुरी नजर से बचा सकते हो, मुसीबतों से बचा सकते हो। बुरी नजर का दोष हर धर्म में बहुत ही खतरनाक माना गया है। यहाँ तक यह भी कहा जाता है कि इसका प्रभाव किसी व्यक्ति की जान भी ले सकता है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कुछ ऐसे उपाय जिससे कि आपके घर में यदि नकारात्मकता है, यदि किसी की बुरी नजर भी लगी है तो आपके घर को बुरी नजर नहीं लगेगी यदि ये उपाय आप अपने घर में करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप अपने घर में तुलसी का पौधा अवश्य लगाएं। तुलसी का पौधा बहुत ही अच्छा होता है, इससे वास्तु दोष खत्म होते हैं। वास्तु के अनुसार यदि आप पौधा लगाते हैं तुलसी का तो ये घर के लिए अच्छा रहता है, बुरी नजर से भी बचाता है और हमारे ऊपर देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है। तुलसी के पौधे के तो फायदे आप सब जानते होंगे। इसके पौधे को घर की छत पर रखने से घर पर बिजली गिरने का खतरा हट जाता है, बिजली नहीं गिरती है। साथ ही इससे घर का माहौल भी अच्छा बना रहता है। तुलसी के पौधे की नीचे रोज शाम को दिया जलाने से घर में सुख शांति बनी रहती है। माहवारी के दिनों में आप घर के बच्चे से ये काम करवा सकती हैं। यदि आपको पीरियड्स हैं तो आप ये किसी बच्चे से करवा लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन आप नियमित तौर पर ये काम जरूर करें। दूसरा बात करते हैं सूरज की किरणें। जी हाँ, सूरज की किरणें बहुत ही ज्यादा हमारे घर के लिए अच्छी रहती हैं। तो वास्तु के अनुसार जिस घर में सूरज की किरणें सुबह सुबह प्रवेश करती हैं उस घर का तेज हमेशा बना रहता है। कोशिश करें अपने कमरों को इस तरह से डिजाइन करें कि सुबह की किरणें सीधे आपके कमरों में गिरें, आपके घर के आंगन में गिरे। तो सूरज की किरणों का आपके घर में यदि गिरती हैं तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा माना जाता है। अब बात करते हैं रसोई घर की। देखिए, घर की रसोई पूर्व दिशा में होनी चाहिए। इससे भोजन बनते वक्त उसके पोषक तत्व कायम रहती हैं, साथ ही रसोई घर की बरकत बनी रहती है। कोशिश करें कि भोजन रसोई घर में ही बैठकर करें, इससे भोजन पचने की शक्ति दोगुनी हो जाती है। और अपनी रसोई हमेशा पूर्व दिशा में ही बनवाएं, ये घर के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी रहती है। इसके साथ आपको क्या करना है, कमरे में सोने का जो बेडरूम है वो हमेशा दक्षिण दिशा में ही लगाएं, इससे आपको नींद भी अच्छी आएगी, साथ ही रात को बुरे सपने नहीं आएंगे। यदि अधिक बुरे सपने आते हैं तो आप अपने सिरहाने के नीचे कुछ छोटा सा शस्त्र भी रख सकते हैं, उससे आपको बुरे सपने नहीं आएंगे। जैसे आप माचिस रख सकते हैं या चाकू रख सकते हैं, इससे आपको बुरे सपने नहीं आएंगी। नमकीन पानी से पोंछा लगाएं। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके घर में नजर लगी हुई है या आपका घर में आए दिन कुछ ना कुछ बुरा होता रहता है या गलत घटित होता है तो आप नमक के पानी से पोंछा लगा सकती हैं। कई लोग अपने घरों के फर्शों को चमकाने के लिए नमक वाले पानी से पोंछा लगवाते हैं। ऐसा करने से घर में नकारात्मक एनर्जी पैदा नहीं होती है। साथ ही साथ आपके घर में छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हैं वो भी घर के नष्ट हो जाते हैं, तो आप नमक के पानी से पोंछा लगवा सकती हैं। इसके साथ ही घर के एक कोने में कांच के बर्तन में कुछ रंगीन पत्थर जरूर रखें, जिस पर घर पर आने जाने वाले लोगों की नजर पड़े। घर को बुरी नजर से बचाने का एक बहुत ही आसान और असरदार तरीका है। इसे आप अपनी दुकान या ऑफिस में भी कर सकती हैं। रंगीन पत्थर आप अपने घर में या व्यापार वाली जगह पर रख सकती हैं। ये बुरी नजर से बचाने में बहुत ही ज्यादा काम करती हैं। घोड़े की नाल। घोड़े की नाल बहुत ज्यादा अच्छी होती है बुरी नजर से बचाने के लिए। घोड़े की नाल घर के दरवाजे पर लगाने से घर और ऑफिस दोनों को बुरी नजर से बचाया जा सकता है। वास्तु के अनुसार यह कभी ना फेल होने वाला नुस्खा है। इसको अपनाने से आपका घर हमेशा बुरी नजर से बचा रहेगा। तो आप घोड़े की नाल अपने घर में लगवा सकती हैं। ये हर तरीके की बुरी नजर का काट करता है, तो आपके लिए ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहेगा। अब बात करते हैं पुराना जूता। अगर आपका घर बाहर से बहुत सुंदर बना हुआ है तो आप एक पुराना जूता लेकर उसे सात दिनों तक अपने घर की छत पर सामने की ओर टांग दें। अगर किसी की बुरी नजर लगी भी होगी तो भी वह नजर बहुत जल्द उतर जाएगी। साथ ही आने वाले समय में भी किसी की बुरी नजर आपके घर को नहीं लगेगी। तो आप अपने घर में पुराना जूता भी टांग सकते हैं। तो ये उपाय आप कर सकते हैं यदि आपके घर में आए दिन कुछ न कुछ नकारात्मक होता है या कि आपको ऐसा लगता है कि आए दिन आपके घर परिवार के लोगों में लड़ाई झगड़े होते हैं, तो आप ये उपाय कर सकती हैं। तो प्यारे मित्रों, ये वीडियो आपको कैसी लगी? यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।